दोस्तों, इस Video में हम बात करने वाले हैं Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah की जो TRP Ranking है ना, इस हफ्ते इतनी ज़्यादा इंप्रूव कैसे हो गई। मतलब नंबर आठ पर रहता था लेकिन सडनली से नंबर फोर्थ पोजीशन पर आ चुका है। तो इसका मेन रीज़न क्या है, Taarak Mehta शो में ऐसा हमें क्या देखने को मिला है कि जिसकी वजह से Taarak Mehta शो की Ranking एकदम से टॉप फाइव के अंदर जाकर पहुंची है। तो गाइस ये Video पूरी आखिर तक देखिएगा। तो यार Taarak Mehta शो में बहुत लंबे टाइम से कुछ ऐसा नहीं हो रहा था जिसकी वजह से Taarak Mehta शो सुर्खियों में आ जाए, और Taarak Mehta शो बारह साल पूरे करने वाला है और इस मुकाम तक आ चुका है कि वो बिना किसी इंटरेस्टिंग स्टोरी या बिना किसी सुर्खियां बनाए TRP के टॉप टेन में तो रहता ही रहता है और सब टीवी पे तो नंबर वन पे ही रहता है। वहां से तो इसको कोई हिलाने वाला अभी तक तो सब टीवी का कोई सीरियल पैदा नहीं हुआ है। लेकिन सडनली टॉप एट से टॉप फोर पर कैसे आया इस हफ्ते? तो गाइस इसका मेन रीजन ये है जब Tapu sonu को प्रपोज करता है। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो वो भिड़े का एक सपना था, लेकिन वैलेंटाइंस डे पर जैसे Tapu sonu को प्रपोज करता है तो ये ऑडियंस के लिए काफी इंटरेस्टिंग बात थी, क्योंकि ऐसा हमें देखने को नहीं मिलता आमतौर पर, खास करके जब से शो संस्कारी हुआ है। तो जितने भी Taarak Mehta शो के फैन हैं वो ये चीज देखना चाहते थे कि Tapu और sonu के बीच एक लव स्टोरी स्टार्ट हो, वो ये चीज देखना चाहते हैं। और इसी वजह से ये जो टॉपिक था ये काफी ज्यादा न्यूज में भी आया और आप यूट्यूब पर भी देखोगे तो इस टॉपिक पर बहुत ज्यादा मिलियंस ऑफ व्यूज आए हुए हैं। तो गाइस Tapu का sonu को प्रपोज करना यही मेन रीजन था जिसकी वजह से Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah जो TRP में है वो नंबर फोर्थ पोजीशन पर आ गया। अब दोस्तों इंटरेस्टिंग बात ये होगी कि Taarak Mehta शो अपनी इस पोजीशन को नंबर फोर्थ पर या एटलीस्ट टॉप फाइव में मेंटेन रख पाता है या नहीं। आप क्या सोचते हो इसके बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Video पसंद है Video को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आप आने वाली वीडियोस मिस ना कर पाए। फिलहाल इस Video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में।